दोस्तों, अगर आपने भी इंटरनेट से कोई आधार कार्ड को डाउनलोड किया है और आपके आधार कार्ड में कुछ इस प्रकार का password मांग रहा है, आपका आधार कार्ड ओपन नहीं हो पा रहा है तो, तो आज की इस वीडियो को आप बिना स्किप के शुरू से लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे यहाँ पर आपको क्या password डालना होगा जिससे आपका आधार कार्ड आसानी से ओपन हो जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट और लाइव प्रूफ आपको अपने आधार कार्ड को डाउनलोड करके दिखाते हैं। वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जब भी आप अपने मोबाइल, कंप्यूटर या लैपटॉप से अपना कोई भी आधार कार्ड को डाउनलोड करते हैं तो आपका आधार कार्ड डाउनलोड तो आसानी से हो जाता है, लेकिन जब आप उसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपका आधार कार्ड में कुछ इस प्रकार का password मांगता है। तो यहाँ पर आपको क्या password डालना होगा जिससे आपका आधार कार्ड आसानी से ओपन हो जाए। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी के भी आधार कार्ड को आसानी से ओपन कर सकते हैं, आपको किसी का password याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, आपको इसे ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको कौन सा password भरना होगा अब हम आपको ये बताते हैं। अब आप जिसका आधार कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आधार कार्ड में जो भी नाम होगा वही आपको यहाँ पर स्टार्टिंग का फोर डिजिट कैपिटल लेटर में लिखना होगा, बड़े अक्षर में। जैसे मैं जिनका आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहता हूं, इनका नाम अर्चना है, तो मैं इनका स्टार्टिंग का फोर डिजिट कैपिटल लेटर में लिख लेता हूं। यहाँ मैं ए टाइप किया, उसके बाद capital R, capital C, capital H, ये चार डिजिट हो चुका है। अब आगे आपको क्या भरना है, यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, जो आपके आधार कार्ड में आपका जन्मतिथि हो, वो आपको सन यहाँ पर भरना होगा। इनका सन उन्नीस सौ तिरानवे है, तो यहाँ पर मैं पूरा उन्नीस सौ तिरानवे डाल देता हूँ। जैसे आप इतना यहाँ पर भर देंगे, उसके बाद आप कंफर्म पर जैसे ही क्लिक करेंगे, आपके सामने आपका आधार कार्ड आसानी से ओपन हो जाएगा। इस प्रकार से आप किसी के भी आधार कार्ड को आसानी से ओपन कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।